का दोस्तों welcome to Ridaan's mom creativity. तो दोस्तों, ये स्नेक प्लांट है, इसको सेंसिवेरिया भी कहा जाता है और ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है। और वो लोग जो बिगनर्स है, उनके लिए ये प्लांट एकदम अप्रोप्रिएट है। अगर ये प्लांट का रिक्वायरमेंट आपको पता हो जाए तो ये प्लांट आप अपने घर में लगा सकते हैं और सालों साल ये ऐसे ही ग्रीनरी फैलाएगा आपके घर में। और ये बहुत ही easy to grow low maintenance plant है। और इसको दोस्तों वेल ड्रेन सॉइल की ज़रूरत होती है। इसको ज़्यादा मिट्टी मिट्टी में पानी होल्ड हो ऐसी मिट्टी इसको पसंद नहीं है। और ये सकुलेंट वैरायटी के प्लांट है तो इसके लीफ में ही पानी होल्ड रहता है तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये ऑक्सीजन प्रोवाइडिंग प्लांट है। दूसरे पौधे होते हैं जो दिन में ऑक्सीजन प्रोवाइड ऑक्सीजन देते हैं, लेकिन रात में जो है वो इन्वायरमेंट में जो ऑक्सीजन होता है उसी को यूज़ करते हैं और रात में ऑक्सीजन नहीं देते। लेकिन ये स्नेक प्लांट एक ऐसा पौधा है जो रात में भी ऑक्सीजन देता है। आप इसे इंडोर रख सकते हैं, इसको धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने बालकनी में रखिए या स्टेयर्स में रखिए, कॉरिडोर में या कमरे में भी इसको रख सकते हैं। बस ऐसा हो कि इसमें ब्राइट लाइट पड़ती रहे, रोशनी आए, दिन भर की रोशनी हो, लेकिन इसमें धूप ना लगे तो भी ये चल जाता है। इसको धूप की रिक्वायरमेंट, सनलाइट की ज़रूरत नहीं होती है। इसको जो है आप छाँव में रखिए, ब्राइट लाइट जहाँ आती हो ऐसे जगह में रखिए तो ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है। और पॉटिंग मिक्स जो मैंने बताया आपको वेल ड्रेन होनी चाहिए ताकि इसमें पानी ना रुके। और इसके लिए आप 50 परसेंट रेत ले लीजिए और 30 परसेंट गार्डन सॉइल और 20 परसेंट आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद, आप ऐसा मिट्टी तैयार करेंगे तो ये चल जाएगा। और दोस्तों ये इसे फर्टिलाइज़र की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये लो फीडर प्लांट है। आप इसे साल में एक से दो बार थोड़ा सा फर्टिलाइज़र दे देंगे तो भी ये चल जाता है। इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। और दोस्तों इसमें इंसेक्ट भी अटैक नहीं करते, इंसेक्ट, पेस्ट, फंगिसाइड, फंगस वगैरह कुछ अटैक नहीं करते हैं। तो आप दोस्तों इसको अच्छे से रख सकते हैं, इसमें कोई अलग से आपको देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप बस इसके लीफ को क्लीन रखिए। तो क्लीन रखने के लिए दोस्तों आप डिटर्जेंट के पानी से इसको वॉश कर सकते हैं या कपड़ा गीला करके आप इसे पोंछ दीजिए, लीफ बिल्कुल शाइन करेगा और इसमें अगर कभी डस्ट हो फंगस वगैरह हो तो भी वो ख़त्म हो जाता है। या आप चाहे तो नीम ऑयल स्प्रे भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें फंगिसाइड्स ये फंगस वगैरह बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। और दोस्तों ये इसमें पानी की बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है तो आप इसमें पानी तब दीजिए जब इसके टॉप लेयर जो है वो ड्राई हो जाए। जैसे ये देखिए दोस्तों, ये पूरा ये सूख चुका है टॉप लेयर। देखिए ऐसे आप फिंगर को इसमें डिग करके देखिए। देखिए बिल्कुल मेरा उंगली में थोड़ी सी भी नमी नहीं है, एकदम ड्राई है। तो अब आप इसमें पानी दे सकते हैं। और इसमें दोस्तों आप एक बार इसमें पानी दे देंगे तो पंद्रह से बीस दिन तक आपको इसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ये विंटर इसका डोमेंसी पीरियड है। ये स्प्रिंग के बाद जब समर में ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है, इसका ग्रोइंग पीरियड होता है समर। आ, लेकिन समर में दोस्तों आप थोड़ा पानी आ, दो से तीन दिन में इसको पानी दीजिए या टॉप लेयर ऐसे चेक करके पानी दे दीजिए, क्योंकि समर में टेम्परेचर बहुत हार्ड हाई होता है और ये मिट्टी बहुत जल्दी सूख जाती है। तो आप समर में इसमें पानी में थोड़ा ध्यान देना है, जब ये गमला सूख जाए ये तो आप इसमें पानी दे दीजिए। लेकिन विंटर में आप इसे पंद्रह बीस दिन में एक बार पानी दे देंगे तो इसके लिए काफ़ी है, क्योंकि ये डोर्मेंसी पीरियड में होता है तो इसमें ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती। और दोस्तों इसका प्रोपागेशन भी बहुत इजी है। जैसे ये देखिए दोस्तों, ये मैं एक साल पहले ये पौधा लाई थी, उस टाइम में बस ये वाला मेरा ये वाला प्लांट, ये वाला पोर्शन था, छोटा सा था। और उसके बाद जो है वो नेक्स्ट ईयर यानी पिछले साल इस ये छोटा बेबी प्लांट बना, तो उसके बाद ये देखिए ग्रो हुआ है, एक साल में इतना ग्रो हुआ है। तो इसके ग्रोथ इसका ग्रोथ स्लो होता है। और ये जो बेबी प्लांट प्रोड्यूस करता है इसको आप दूसरे पॉट में निकाल के लगा सकते हैं, या फिर आप लीफ के थ्रू भी प्रोपागेट कर सकते हैं। जैसे कोई भी आप हेल्दी लीफ इसमें से ले लीजिए और उसको इतना इतना में कट कर लीजिए। जैसे देखिए दोस्तों, ये मैंने इसमें डाला है, इतना इतना कट करके मैंने मिट्टी में ही डाल दिया है। इस तरीके से ये दो महीने लग जाता है इसको प्रोपागेट होने में। तो दो महीने में इसमें बेबी प्लांट प्रोड्यूस होंगे तो ये मेरा पॉट जो है बुशी हो जाएगा, बहुत घना हो जाएगा। तो ऐसे भी हम इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, या आप ये लीफ को जो है वो पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। पानी में इसको डाल दीजिए और पाँच से छः दिन में वो पानी आप चेंज करिए तो उसमें से भी बेबी प्लांट प्रोड्यूस हो जाता है। लेकिन थोड़ा प्रोसेस स्लो होता है, दो से ढाई महीने लगता है। जैसे देखिए दोस्तों, ये चार पौधा, ये चारों पौधा मैंने एक ही प्लांट से तैयार किया है। इसी लीफ लीफ कटिंग से ही मैंने इसको ग्रो किया है। इसको मैंने पहले पानी में ग्रो किया था और उसमें से जैसे बेबी प्लांट प्रोड्यूस हुआ, मैंने इसको मिट्टी में रिपोर्ट कर दिया। और देखिए ये लीफ अभी भी है, यही लीफ मैंने लगाया था और देखिए अभी तक ये इसमें लगा हुआ है और ये बेबी प्लांट ये तैयार हो चुका है। और दोस्तों ये आ, मैंने आ, ये बरसात के बाद मैंने ये पॉट में रिपोर्ट किया था तो उसके बाद जो है विंटर शुरू हो गया तो डोमेंसी में ये ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुआ है तो इतना ही पौधा ये है। जब मैंने इसको रिपोर्ट किया था तो तब से ये इतना ही ग्रोथ नहीं हुआ है। लेकिन ये दोस्तों प्लांट हेल्दी है तो जैसे ही समर में इसका ग्रोइंग पीरियड होगा ये फिर से अच्छे से ग्रो होगा। और देखिए दोस्तों ये जो मैं नर्सरी से लाई थी तो ये एक ही पॉट में ये दोनों पौधे थे और इतना छोटा छोटा सा था, तो उसको मैंने दो पॉट में रिपोर्ट कर दिया। और देखिए दोस्तों इसको जो है बड़े बड़े पॉट की ज़रूरत भी नहीं होती है, ये छोटे से पॉट में ही अच्छे से ग्रो करता है। और दोस्तों इसका फ्लावर भी होता है और फ्लावर जो है मैच्योर प्लांट में ही फ्लावरिंग करता है। जैसे दो तीन साल का प्लांट हो जाए तभी इसमें फ्लावर आते हैं, वाइट कलर का बहुत ही सुंदर होता है। तो उसके लिए दोस्तों या तो प्लांट मैच्योर होना होता है, दो तीन साल पुराना प्लांट हो, या फिर उसके रूट जो है वो बाउंड हो जाते हैं तभी जाके इसमें फ्लावरिंग होती है। और वैसे दोस्तों इसके फ्लावर के लिए नहीं रखा जाता है घर में, इसके लीफ के लिए ऑक्सीजन ये बहुत प्रोवाइड करता है, इसलिए इसको घर में रखा जाता है। आप इसे बेडरूम में भी रख सकते हैं और ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है और इसमें कोई फंगिसाइड्स वगैरह अटैक नहीं करता, तो आप आपको उसके भी दिक्कत नहीं होती है, दिक्कत नहीं होगी कि आपको टाइम टू टाइम चेक करना है कि इसमें फंगस तो नहीं पड़ गए हैं। तो ये बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है, इजीली प्रोपागेट होता है। और दोस्तों ये अगर ज़्यादा आप धूप में रख देंगे तो ये देखिए ऐसे ये जल जाता है लीफ, क्योंकि मैंने इसको बालकनी में रखा था, मेरे हाफ बालकनी में चार घंटे पाँच घंटे की धूप आती है तो उसमें ये जल गया है। तो देखिए ऐसे जल जाते हैं। और इसमें दोस्तों कम पानी हो तब भी ये ऐसे जल जाता है और ज़्यादा सनलाइट में आप रखें तो ये कलर जो है डल हो जाता है लीफ का।
और ज़्यादा पानी होने से ये लीफ जो है नीचे की तरफ़ ऐसे झुक जाता है, लटक जाता है। तब आपको पता चल जाएगा कि ये ज़्यादा पानी हो गया है और ये लीफ नीचे झुक गया है, लटक गया है, ऐसे लटक जाता है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं है, आप एक बार पानी दीजिए और पंद्रह दिन बीस दिन में एक बार इसको पानी देंगे तो इसका काफ़ी है, ये चल जाएगा। और दोस्तों ये बहुत ही इजीली ग्रो होता है, तो आप एक बार इसे ज़रूर अपने घर में ट्राई करिए। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्लीज़ प्रेस करिए। Thank you and happy gardening.